नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मेरी हर वीडियो पे एक कमेंट आता है कि CBI आज के डेट में कर क्या रही है, क्या CBI बिक गई है या CBI को सबूत नहीं दिखते जो सोशल मीडिया में आज की डेट में घूम रहे हैं। तो आज मैं इन्हीं सवालों का जवाब दूंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि सुशांत का जो केस है वो दिशाहीन क्यों होता जा रहा है। दोस्तों, पहले तो एक बात समझिए कि दबाव में कभी भी कोई भी काम नहीं होता है। सुशांत मामले में CBI पर इतना ज़्यादा दबाव है कि उनके लिए आगे कुआं और पीछे खाई जैसी स्थिति बनी हुई है। और इसका कारण ये है कि CBI अगर सुशांत केस को आत्महत्या घोषित करती है तो हम लोग जो सुशांत के समर्थक हैं सोशल साइट्स पर इतना कहर मचा देंगे जिसमें इस बार शिवसेना, कांग्रेस और मुंबई पुलिस के साथ साथ CBI, एनसीबी और देश की सत्ताधारी पार्टी बीजेपी भी आएगी और सुशांत के फैंस के गुस्से का शिकार इन लोगों को होना पड़ेगा और जिसका नुकसान हो सकता है बिहार के चुनाव में उठाना पड़े। इसलिए, इसलिए इस केस में जो है जानबूझकर इसको लंबा खींचा जा रहा है ताकि बिहार चुनाव जो है निकल जाए और फिर इस केस पे जो है कोई काम किया जाए। और अगर सुशांत की मौत को मर्डर घोषित किया जाता है तो उसके लिए सबूत इकट्ठा करना एक टेढ़ी खीर हो जाएगा और ऐसी स्थिति में क्या होगा कि CBI और बीजेपी को फिर से जनता के गुस्से का शिकार होना पड़ेगा। यही कारण है कि CBI कछुए की चाल से चल रही है ताकि बिहार का चुनाव आसानी से निकल जाए। अब बात करता हूँ CBI को सोशल मीडिया में घूमते हुए सबूत क्यों नहीं दिखते हैं। तो आपको बता दूं कि सबूत तो सभी को दिखते हैं, लेकिन उन सबूतों को सही साबित करना सबसे बड़ी बात होती है। आप ये बात मत भूलिए कि CBI ये केस जो है दो महीने के बाद मिला था CBI को, और तब तक काफ़ी सबूत जो है मिटा दिए गए थे और काफ़ी सबूत जो है मैनिपुलेट कर दिए गए थे। यही कारण है कि CBI के पास जो थोड़े बहुत सबूत है वो उन पर दाव खेलने से कतरा रही है। वो उन पर पूरी तरह से श्योर नहीं है कि वो उन सबूतों के साथ में जो है सामने वाले को जो कातिल हैं उनको दोषी साबित कर भी दिया जाएगा या नहीं। आप लोगों ने किसी फिल्म में शेर का शिकार होते देखा होगा तो आपको पता होगा कि शेर का शिकार करने से पहले जो है फुल तैयारी की जाती है, आधी अधूरी तैयारी के साथ में शेर पर वार नहीं किया जाता। और शेर, मेरा यकीन मानिए कि महाराष्ट्र में शिवसेना जो है किसी जंगली शेर से कहीं भी कमतर नहीं है। केंद्र में नरेंद्र मोदी जितने पावरफुल है उससे कहीं ज़्यादा महाराष्ट्र के अंदर जो है शिवसेना के उद्धव ठाकरे ताकतवर हैं। तो यही कारण है कि आधे अधूरे और टूटे फूटे सबूतों से CBI शिवसेना पर हाथ नहीं डाल रही और ना आगे डालेगी, ये भी एक बात जो है श्योर है। हाँ, अगर एम्स की रिपोर्ट में अगर ये जो केस है मर्डर साबित हो जाता है सुशांत जो है, तो एक बहुत बड़ा सबूत CBI के हाथ लग जाएगा और एम्स की रिपोर्ट ही बदलवा दी गई तो सारा किस्सा ही खत्म हो जाएगा। अब हमें थोड़ा इस टाइम पे पेशेंस रखना होगा जब तक एम्स की रिपोर्ट नहीं आ जाती। एम्स की रिपोर्ट के बाद ही हल्ला बोल की एक तरह से रणनीति तैयार होगी। और बाकी आप लोगों को CBI पर आप लोगों की क्या राय आप भी मुझे बता सकते हैं। और हाँ, CBI अभी तक तो मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि CBI अभी तक तो बिकी नहीं है और बिहार चुनाव तक बिकना इसका मुश्किल ही है।
तो बाकी बिहार चुनाव के बाद जो है ऊँट किस करवट बैठेगा वो तो तब की तब देखी जाएगी। तो बस अभी तो यही जो है प्रे कीजिए कि एम्स की जो रिपोर्ट है वो हमारे मन मुताबिक आए, हमारे पक्ष में आए और केस के असली गुनाहगार जो है वो पकड़े जाएं। तो यही सब था जो मुझे CBI के बारे में आप सब लोगों के साथ में शेयर करना था। और आप लोगों की इन सवालों पे CBI क्यों देर कर रही है, आप लोगों की इसके पे क्या राय है वो आप भी बता सकते हैं। तो चलिए अभी के लिए धन्यवाद। जय हिंद।